Hello everyone, welcome to GK in shorts. Current affair की सीरीज़ में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे SEPTEMBER का पार्ट फोर, जो कि ट्वेंटी फिफ्थ SEPTEMBER से थर्टी फिफ्थ SEPTEMBER तक का है। ये सारे करंट अफेयर द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस से लिए गए हैं, जो सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही मैं डिस्कस करता हूँ आपके साथ कुछ कुछ क्वेश्चंस के बैकग्राउंड, जिससे कि आपको चीज़ें याद करने में आसानी रहे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर पार्ट फोर। और आप लोग चैनल भी Subscribe कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन इसका मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर। देखिए, इस साल प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, इसको सौभाग्य स्कीम भी बोलते हैं, और इसके कंप्लीट हो गए हैं थ्री इयर्स। ट्वेंटी फिफ्थ SEPTEMBER को थ्री इयर्स इसका कंप्लीट हो गया। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, सौभाग्य स्कीम को। अब देखिए, सौभाग्य स्कीम जो था उसका एम था यूनिवर्सल हाउस होल्ड इलेक्ट्रिफिकेशन का, और लास्ट ये प्रोवाइड करना, इसका एम था कि लास्ट माइल प्रोवाइड की जाए कनेक्टिविटी एंड इलेक्ट्रिसिटी सारे हाउस होल्ड एरियाज को रूरल और अर्बन में। तो socio economic caste, socio economic census हुआ था, ठीक है, उसके बेसिस पे इसमें हाउस होल्ड सिलेक्ट किए गए थे और इसमें इलेक्ट्रिसिटी उन लोगों को जो एलिजिबल हाउस होल्ड थे फ्री दी गई थी, और जो अदर्स थे उनको फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्ज किया गया था। तो देखिए, ninety one percent rural Indian household जो हैं उन्होंने रिसीव किया है इलेक्ट्रिसिटी एक्सेस को अभी तक रूरल हाउस होल्ड में। फिर देखिए, आरबीआई ने रिलीज़ की साइबर सिक्योरिटी विजन फ्रेमवर्क और उसका टाइटल था technology vision for cyber security. ये किसके लिए किया गया? ये किया गया है अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए, ठीक है। तो सेंट्रल बैंक ने फोर गाइडिंग प्रिंसिपल बनाए हैं और ये किसके टर्म्स में है? रीजन, साइज, डिजिटल डेप्थ और फाइनेंशियल हेल्थ के बेसिस पे। तो देखिए, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स जो होते हैं उनका कोई फॉर्मल डेफिनेशन नहीं है। इसका जो प्राइमरी ये रेफर करता है प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक्स जो लोकेटेड है urban and semi urban areas में, और ये बैंक जो थे उनको पहले अलाउड था लैंड करना, लैंड करना money only for non agricultural purposes के पर्पस के लिए, पर अब ये किसी को भी लैंड कर सकते हैं मनी, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन ध्यान रखिएगा, और ये technology vision for cyber security, इसको याद रखिएगा आप लोग। फिर देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको पूरा बैकग्राउंड के साथ देख लेंगे कि क्या है। देखिए, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है, United Nation General Assembly twenty eight SEPTEMBER 2020 जो है उसको ऑब्जर्व किया है international day for universal access to information. तो ये राइट टू इंफॉर्मेशन के बारे में है एक तरीके से, तो ध्यान रखिएगा ट्वेंटी एट SEPTEMBER को होता है international day for universal access to information. और इंडिया में देखिए जो राइट टू इंफॉर्मेशन है वो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट से गवर्न होता है टू थाउजेंड फाइव में। उससे पहले जिसको इसने रिप्लेस किया उसका नाम था फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट 2002। तो इसमें आप लोग ध्यान रखिएगा कि आप लोग को ये इन्फॉ-, ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि आप लोग के पा-, आप लोग एक्सेस कर सकते हो इंफॉर्मेशन को जो पब्लिक अथॉरिटी के पास होती है, ठीक है। तो कोई भी वर्क हुआ या डॉक्यूमेंट हुआ, रिकॉर्ड हुआ, नोट्स हुए, ठीक है, कॉपीज हुई डॉक्यूमेंट ऑफ रिकॉर्ड्स की, बस ये आपको देख, ये, ये देखा जाएगा कि इंटरनल सिक्योरिटी को, आ, इंटरनल सिक्योरिटी के बारे में इन सब चीज़ों की इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती है। तो ये सब चीज़ें आप जनरल डोमेन में जो रहती हैं वो आप एक्सेस कर सकते हो। तो इसमें आप ये ध्यान रखिएगा जो रिस्पेक्टिव अथॉरिटी है जिससे आप इंफॉर्मेशन मांगोगे उसको रिप्लाई करना पड़ेगा विद इन थर्टी डेज में। और ये जो अथॉरिटीज़ जो हैं ये अंडर दी एक्ट इनको बोलते हैं क्वाजी जुडिशियल अथॉरिटीज़। फिर देखिए आरटीआई एक तरीके से फंडामेंटल राइट है हर सिटीजन का इंडिया में, और फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है वो भी अंडर आर्टिकल 19 आती है, तो आप ध्यान रखिएगा इस इंफॉर्मेशन को। फिर देखिए यूनियन मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट जो है फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज, इन्होंने रिप्रेजेंट किया इंडिया को ministerial round table dialogue on biodiversity. ध्यान रखिएगा ministerial round table dialogue on biodiversity, इसको चाइना ने ऑर्गेनाइज किया था वर्चुअली। और जो टॉपिक था, ठीक है, टॉपिक था topic of biodiversity beyond 2020, building a shared future for all life on earth, ये इसका टॉपिक लिया गया था। अब ये ध्यान रखिए कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज आपने सुना होगा सीओपी, ठीक है, जो तो फिफ्टींथ सीओपी जो होगी कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, वो होगी कुनमिंग चाइना इन 2021। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और ये मीटिंग ध्यान रखिएगा और किस टॉपिक को डिस्कस किया था इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। फिर देखिए केरला टूरिज्म ने जो है वो internationally acclaimed human by nature campaign जीता, ठीक है, पाटा पैसिफिक एशिया ट्रेवल एसोसिएशन के द्वारा। अब ये अवार्ड जीता है चाइना ने टूरिज्म को प्रमोट करना है अपने यहाँ कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में जो टूरिज्म खराब हो गया था उसको फिर से रिवाइव करने के लिए एफर्ट्स जारी किए हैं केरला ने। तो इसने अवार्ड जीता है human by nature campaign launch किया केरला ने, ये कैंपेन का नाम था और प्रेस्टिजियस पाटा ग्रैंड अवार्ड इसने जीता। फिर देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाइड की guidelines hydrogen fuel cell based vehicle के लिए। तो आप लोग ध्यान रखिएगा जो कैटेगरी एम के अंदर व्हीकल आती हैं वो दोज रनिंग दी पैसेंजर्स और और जो कैटेगरी एन के अंदर आती हैं those carrying goods, और ये स्टैंडर्ड अपनाया जाएगा, ठीक है, A I S one five seven to twenty twenty. और जो एन टी पी सी है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, ये क्या करेगा, hydrogen fuel cell electric cars देगा, ठीक है, जो रन करेंगी लेह में और दिल्ली में। और एन टी पी सी जो है वो प्रोवाइड करेगा ten hydrogen fuel cell based bus, ठीक है। ये पहला प्रोजेक्ट इस तरीके का इंडिया में है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा थोड़ा। लास्ट लेक्चर में भी हाइड्रोजन के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था करंट अफेयर के। फिर देखिए central board of direct tax, इसने लॉन्च किया था फेसलेस इनकम टैक्स अपील, ठीक है। तो जो अनाउंसमेंट थी वो प्राइम मिनिस्टर ने अपना पंडित दीनदयाल उपाध्याय इनके बर्थ एनिवर्सरी में की थी, और उन्होंने लॉन्च किया था faceless assessment and tax payer charter under the transparent taxation honouring the honest, एक प्लेटफॉर्म बनाया गया था ऑनरिंग दी ऑनेस्ट। तो इसमें क्या होगा कि इस मैकेनिज्म में जितनी भी अपील्स होंगी वो फाइनलाइज की जाएंगी इन अ फेसलेस मैनर, लेकिन जो बड़े केसेस होंगे जैसे टैक्स इवेजन हो गया, ब्लैक मनी एक्ट हो गया और सीरियस फ्रॉड हो गए, ठीक है, उसके लिए आ, ये पहले वाली ही मैकेनिज्म फॉलो की जाएगी। तो ये प्रोसेस को सिंपल बनाने के लिए ये किया गया है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा ऑनरिंग दी ऑनेस्ट जो प्लेटफॉर्म है वो टैक्सेशन से रिलेटेड है। फिर ये देखिए वोडाफोन ने एक केस जीता, ठीक है, इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन ट्राइब्यूनल में ओवर रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स डिमांड को लेकर के। तो बीस हज़ार, ट्वेंटी हज़ार, ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपीस का कैपिटल गेन और with holding tax Indian government demand कर रही थी। देखिए मैं बताता हूँ एग्जैक्टली हुआ क्या था कि 67% शेयर होल्डिंग हचिनसन से खरीदी थी, ठीक है। तो इंडियन गवर्नमेंट ने आ, बोला कि ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ रुपए की आपकी लाइबिलिटी बनती है। तो वोडाफोन सुप्रीम कोर्ट गया, वहां पर गवर्नमेंट की अपील को स्टक डाउन कर दिया था। फिर गवर्नमेंट ने क्या किया कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को ट्रांसफर कर दिया अमेंडमेंट करके, और फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने मांगना शुरू किया। तो ये लो, इन लोगों ने फिर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन ट्राइब्यूनल में अपील की, ठीक है। फिर यहाँ पर अब इनको ये नहीं देना पड़ेगा, अब ये ये जीत गए हैं केस। तो आप तीन तरीके के टैक्स हैं, इसको समझ लीजिए क्या होता है। पहला होता है रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स। ये टैक्स जो होता है जो गवर्नमेंट चार्ज करती है बैक डेट से, ठीक है। बिफोर, देखिए आज मान लीजिए कोई लॉ पास किया गया, तो अब ये लॉ पहले किसी केस पे अगर एप्लीकेबल हो रहा है।
तो उसको बोलते हैं रेट्रोस्पेक्टिव। और देखिए कैपिटल गेन टैक्स जो होता है वो प्रॉफिट पे होता है, और विद होल्डिंग टैक्स जो होता है वो एम्प्लॉयर जो है वो विद होल्ड करके रखता है एम्प्लॉयज़ का वेजेस और डायरेक्टली पे करता है गवर्नमेंट को, तो इसको बोलते हैं विद होल्डिंग टैक्स। तो ध्यान रखिएगा कैपिटल गेन और विद होल्डिंग टैक्स की डिमांड की थी। फिर ध्यान रखिएगा इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन ट्राइब्यूनल जो होता है वो इंडिपेंडेंट नॉन गवर्नमेंटल पैनल है एक, और permanent court of arbitration establish हुआ था 1899 में। और ध्यान रखिएगा इसका हेडक्वार्टर है हेग नीदरलैंड में। हेडक्वार्टर जरूर याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है एग्जाम में कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये है हेग नीदरलैंड में। फिर देखिए आरबीआई ने रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया एक पॉजिटिव पे सिस्टम, ठीक है, जो 2021 में लॉन्च होगा। और ये सिस्टम है लॉन्च किया गया है ट्रांस ये चेक पेमेंट जो होती है इसको और सिक्योर करने के लिए, और the payment will make mandatory to reconfirm की डिटेल्स, ठीक है। पचास हज़ार से ज़्यादा का अगर चेक होगा तो उसको दोबारा से रिकन्फर्म किया जाएगा। फिर एक टर्म है, इसको ध्यान रखिएगा, चेक ट्रंकेशन सिस्टम। ये क्या होता है? देखिए चेक ट्रंकेशन सिस्टम एक इमेज बेस्ड क्लियरिंग सिस्टम होता है, ठीक है। ये 2010 में लॉन्च किया गया था और इसमें जो चेक है उनको डिजिटली चेक किया जाता है और वेरीफाई किया जाता है उसका डेटा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। पॉजिटिव पे सिस्टम कितना अमाउंट के बियॉन्ड फिफ्टी थाउजेंड। फिर देखिए fourth edition of India Japan maritime bilateral exercise, जिसका नाम है जीमैक्स, ध्यान रखिएगा, ठीक है, Japan India maritime bilateral exercise. तो ये नॉर्थ अरेबियन सी में लॉन्च हुई और ये कंडक्ट की गई no no contact at sea only format के बेसिस पे। तो ये जीमैक्स आप लोग ध्यान रखिएगा, इंडिया और जापान के बीच में होती है। फिर ये ध्यान रखिएगा एशियन नेशंस के बारे में याद रखिएगा, ये रीजनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और इसमें टेन कंट्रीज हैं। ये है ब्रूने, ठीक है, Indonesia, Cambodia, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Philippines, Thailand and Vietnam. और जो ऑब्जर्वर कंट्री है इसमें वो है पपुआ न्यू गुआना। अब देखिए ऑब्जर्वर कंट्री जो होती हैं ये पहले पार्ट टाइम बनती हैं, फिर स्लोली स्लोली अपना परमानेंट स्टेटस इन लोग को मिल जाता है, ठीक है। अभी ये एज अ ऑब्जर्वर हैं, ये ऑब्जर्व करती हैं किस तरीके से ये लोग कोऑपरेट कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो आप लोग एशियन कंट्रीज़ के मेंबर नाम ध्यान रखिएगा, ये भी एग्जाम्स में पूछता है। फिर देखिए वर्ल्ड बैंक ने 200 मिलियन डॉलर का लोन दिया बांग्लादेश को। ये लोन बेसिकली सेफ वाटर और सैनिटाइजेशन सर्विस के लिए है रूरल एरियाज में, और ये वाला प्रोजेक्ट इनका काफ़ी फेमस है बांग्लादेश का, ध्यान रखिएगा वॉश प्रोजेक्ट, ठीक है, rural water sanitation and hygiene, इसको ध्यान रखिएगा, वॉश प्रोजेक्ट जो है वो बांग्लादेश का है।
फिर देखिए एक ये लॉन्च किया जाएगा वर्चुअल प्लेटफॉर्म, इसका नाम है इक्वत, आई क्यू डब्ल्यू ए टी। ये एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म होगा जो अलाउ करेगा कश्मीरी पंडित्स को जो एक प्लेटफॉर्म में आकर एंगेज हो सकते हैं वो लोग professional and social networking activities में, ठीक है। वो लोग सीख कर सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं, एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं और इसको 2021 में लॉन्च किया जाएगा। तो तीन कॉर्पोरेट जो जायंट हैं वो साथ में आए, एक थे संजय कौल, अजय कौल और मुकेश काचरू। तो संजय कौल थे वो एक्स कंट्री हेड थे एप्पल के, ठीक है। अजय कौल एक्स सीईओ थे जुबिलेंट फूड वर्क के और मुकेश काचरू जो थे, ठीक है, ex CTO Capital Gain USA के तरफ से। ध्यान रखिएगा इसका पर्पस क्या है एक का और कहाँ लॉन्च किया गया है और किसके लिए है। फिर देखिए world tourism day, world tourism day होता है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ SEPTEMBER को, ठीक है। तो United Nation World Tourism Organization ने 2020 जो ईयर है उसको बोला है year of tourism and rural development और इस बार की थीम थी टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। तो इंडिया का एक से एक इनिशिएटिव है साथी। साथी होता है sophisticated analytical and technical help institute. अब ये एप्लीकेशन जो है ये लॉन्च की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म और क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा, जिससे कि टूरिज्म को प्रमोट किया जा सके। जैसे कि लोग टूरिस्ट प्लेसेस जो होते हैं उनको कैसे मेंटेन किया जाएगा, वहाँ पर कैसे साफ सफाई रख रखाव किया जाएगा, इसलिए ये ऐप का नाम है साथी ऐप। जो फर्स्ट देखिए ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि मर्कोसुर ब्लॉक है, ठीक है, ये लॉन्च कर रहा है। तो मर्कोसुर ब्लॉक भी मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है। देखिए ये ब्लॉक 1991 में इस्टेब्लिश हुआ था ट्रीटी ऑफ एसुनसियन के अंदर। ये इकोनॉमिक और पॉलिटिकल ब्लॉक है, किसके बीच में? ब्राज़ील, अर्जेंटीना, पराग्वे और उरुग्वे। आप लोग इन चारों की कैपिटल मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या है, ठीक है, क्योंकि पूछ देता है कभी-कभी इन कंट्रीज़ की। और ये एसोसिएट मेंबर है, ठीक है, तो आप लोग ये मेन है, इनको ध्यान रखिएगा। फिर देखिए भगत सिंह, भगत सिंह के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन देखते हैं। देखिए 28 SEPTEMBER को ये बॉर्न हुए थे और ये वन हंड्रेड एंड थर्टीन्थ बर्थ एनिवर्सरी थी इनकी, ठीक है। बॉर्न हुए थे Banga village of Lyallpur district of undivided Punjab province. तो थोड़ा सा इन, देख लेते हैं इनके बारे में। भगत सिंह और देखिए शिवराम राजगुरु जो थे, ठीक है, इन्होंने जॉन सैंडर्स को आ, का मर्डर किया था, पर ये निकले थे जेम्स स्कॉट का मर्डर करने, जो कि रिस्पॉन्सिबल थे, ये लोग मानते थे लाला लाजपत राय की डेथ के लिए, ठीक है। फिर देखिए भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, इन्होंने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब थ्रो किया था, ठीक है, और सरेंडर कर दिया था वहीं पर। फिर इन लोगों को कन्विक्ट किया गया था और हैंग कर दिया गया था इन तीनों लोगों को ट्वेंटी थर्ड मार्च 1931 को।
फिर देखिए वर्ल्ड रेबीज डे ये होता है ट्वेंटी एट SEPTEMBER को और इस बार इसकी थीम थी एंड रेबीज कोलेबोरेट वैक्सीनेट। फिर देखिए इंडिया सैंडलवुड ट्रीज जो है वो एक सीरियस प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, एक डिजीज चल रही है सैंडलवुड स्पाइक डिजीज। अब ये इन्फेक्शन जो है has reemerged in natural habitats of sandalwood, कहाँ पर? केरला में और कर्नाटक में। तो सैंडलवुड स्पाइक डिजीज जो है ये एक सेमी रूट पैरासाइटिक, सैंडलवुड जो है एक सेमी रूट पैरासाइटिक ट्री होता है, ठीक है, which is the source of East Indian sandalwood and oil. इसका बहुत डिमांड है और एक्सपोर्ट भी होता है इसका। तो स्पाइक डिजीज किसके द्वारा कॉज की जाती है, वो है फाइटोप्लाज्म। और टीपू सुल्तान जो है उन्होंने डिक्लेयर किया सैंडलवुड ट्री को रॉयल ट्री ऑफ मैसूर, ये किया था उस टाइम पे, तो इससे इसकी इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा इंक्रीज हो गई थी। तो ध्यान रखिएगा कहाँ पे ये होते हैं, केरला और कर्नाटक में, और डिजीज कौन कॉज करता है, फाइटोप्लाज्म। फिर देखिए ministry of statistics and programme implementation ने रिलीज की हेल्थ इन इंडिया रिपोर्ट। अब इसमें परसेंटेज ऑफ सिख पीपल जो है कम्युनिटीज़ के, उसके बारे में इंफॉर्मेशन है। जैसे जो जैन कम्युनिटीज़ हैं उसमें 11.2% एलिमेंट्स है लोगों को, सिख्स में 11%, क्रिश्चियन में 10.5, मुस्लिम में 8.1, बुद्धिस्ट में 8% और हिंदूज में 7.2। ठीक है, तो एलिमेंट बेसिकली होता क्या है, जो डिविएशन फेस करते हैं लोग अपनी फिजिकल वेलबींग में, ठीक है, और कुछ हल्का फुल्का लोगों को बीमारी होता रहता है, वो एलिमेंट होती है। तो इस चीज़ को हेल्थ इन इंडिया रिपोर्ट में ministry of statistics and ministry हाँ एंड प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन इन्होंने लॉन्च किया है। फिर देखिए 29 SEPTEMBER को होता है वर्ल्ड हार्ट डे और to spread the awareness about cardiovascular disease. फिर ये देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, गूगल इंडिया ने अनाउंस किया एक नेशन वाइड कैंपेन जिसका नाम था make in make small strong. अब इसका जो एम था वो था कि Support करना स्मॉल बिजनेसेस को और drive and drive demand through customer support. तो ये जो नया इनिशिएटिव है ये बेस्ड है on feedback from small and medium size business को बिजनेस को प्रमोट करना है, ठीक है। ये it it was announced as a part of research by Google in collaboration with Kantar. अब देखिए इसमें रिपोर्ट में क्या था कि 5 आउट ऑफ 10 बिजनेस जो है वो एंगेज होते हैं with customer through digital channel, लेकिन 92% बिजनेस जो है वो अभी भी इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, वो लोग कनेक्ट नहीं हो पाते हैं डिजिटली। तो गूगल ने अनाउंस किया और पार्टनरशिप किया है 5 लोग के साथ, इनका नाम है जोहो, इंस्टामोजो, डूनजो और स्विगी, इनके साथ कोलेबरेट किया। तो आप लोग ध्यान रखिएगा मेक स्मॉल स्ट्रॉन्ग किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है, जो small business and drive demand through customer support से रिलेटेड है, ये इनको हेल्प करना है।
फिर देखिए NITI Aayog and embassy of Netherland, इन्होंने एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट साइन किया एनर्जी सेक्टर में। तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि इंडिया जो है कमिटेड है रिड्यूस करने के लिए एमिशन इंटेंसिटी को by thirty three to thirty five percent by two thousand thirty तक, इसको याद रखिएगा। और ये India NITI Aayog and embassy of Netherland इनके बीच में ये हुआ था। फिर ये देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, इसने देखिए एवरेज वेट जो है वो इंक्रीज कर दिया है मैन और वुमेन का, और एवरेज हाइट। तो पहले कितना था, सिक्सटी के जी से सिक्सटी फाइव कर दिया है मैन का, वुमेन का फिफ्टी से फिफ्टी फाइव कर दिया है। और जो एवरेज हाइट है इंडियन मैन की वो है फाइव पॉइंट एट फीट और एवरेज हाइट वुमेन की है फाइव पॉइंट थ्री फीट। फिर देखिए भारत गोल्ड माइंस लिमिटेड, ठीक है, इन ये क्या है कि कोलार गोल्ड फील्ड है और ये 16 साल से यहाँ पर ऑपरेशन बंद था। तो अब क्या किया है कि ये union ministry for coal mines and parliamentary affairs Pralhad Joshi, ध्यान रखिएगा union ministry for coal mines and parliamentary affairs जो है वो प्रहलाद, प्रहलाद जोशी हैं। अब इन्होंने डायरेक्ट किया है मिनरल एक्सप्लोरेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड को कि वो फिर से एक्सप्लोरेशन को स्टार्ट करें। और कोलार फील्ड माइन जो है लगभग 100 किलोमीटर दूर है। आप लोगों ने के जी एफ मूवी देखा होगा, ठीक है, उसमें आप लोग को इसके बारे में थोड़ा आइडिया पता चला होगा। तो ये 2001 में इसको क्या हुआ, क्लोज कर दिया गया था यहाँ पे एक्सप्लोरेशन, क्योंकि गोल्ड के प्राइसेस उस समय काफ़ी गिर रहे थे। तो कुछ इन्फॉर्मेशन ध्यान रखिएगा, इंडिया जो है वो टेंथ लार्जेस्ट गोल्ड रिजर्व है, almost 600 ton. Karnataka largest producer है, यूएस के पास, इंडिया में कर्नाटका लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, यूएस के पास हाईएस्ट रिजर्व है गोल्ड का। डीपेस्ट गोल्ड माइन वर्ल्ड की ध्यान रखिएगा, Mponeng gold mine of South Africa. Largest producer कौन है? चाइना है, सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है गोल्ड। फिर देखिए थर्टी SEPTEMBER को ऑब्जर्व किया गया इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे, और इस बार की थीम थी finding the words for a world in crisis, ठीक है, finding the words for a world in crisis. उसके बाद देखिए डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने लॉन्च किया है defence India startup challenge DISC four. एक आईडीआ आईडीएक्स इवेंट होता है, इसमें इसको लॉन्च किया गया। तो आईडीईएक्स फोर फौजी इनिशिएटिव जो है उसके बारे में देख लीजिए, ये एक तरीके से Support करता है जो इनोवेशंस आइडेंटिफाई किए जाते हैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को। तो ये आईडीईएक्स फौजी इनिशिएटिव इसके अंदर आता है और ये डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज इसी के अंदर इवेंट पे लॉन्च किया गया है। फिर देखिए हरिजन सेवा संघ, इसको गांधी जी ने फाउंड किया था थर्टीएथ SEPTEMBER को, ठीक है, जब वो यरवदा जेल में थे, फास्ट कर रहे थे उस टाइम पे। तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में कि हरिजन सेवा संघ किसने फाउंड किया, तो गांधी जी ने। और ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, 1932 में इसको फाउंड किया गया था और इसका पर्पस था कि to eradicate untouchability in India and upliftment. इसका हेडक्वार्टर जो है किंग्सवे कैंप में है, दिल्ली में, ठीक है, बहुत से लोग को पता होगा ये बात।
फिर ये ICMR Indian Med Council of Medical Research, इसने वार्न किया है कि एक डेंजर फिर से वायरस का आ रहा है जो कि चाइना में फाउंड किया जाता है। इसका नाम है कैट क्यू वायरस और इंडिया इस थ्रेट से प्रोन है, ठीक है, इंडिया में फैल सकता है ये, तो ध्यान रखिएगा ये कौन सा वायरस है, कैट क्यू वायरस। फिर देखिए राइट्स ग्रुप जो है ह्यूमन राइट्स को देखता है, इसका नाम है एमनेस्टी इंटरनेशनल। इसने इंडिया में अपने ऑपरेशंस को हॉल्ट कर दिया है और एलिगेशंस लगाए witch hunt by government, government के ऊपर। बेसिकली कश्मीर इश्यूज और दिल्ली में जो रियॉट्स होते हैं इसको लेकर के इसने अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं इंडिया में। और ये एक नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर ध्यान रखिएगा यूके में है, ठीक है, और ह्यूमन राइट्स पे ये फोकस करती है। तो ये करंट अफेयर थे ट्वेंटी फिफ्थ से लेकर के थर्टी तक, ठीक है। एक दो दिन करंट अफेयर लेट हो जाते हैं पर आप लोग को बराबर मिलते रहेंगे करंट अफेयर। और आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को भी Subscribe कर लीजिएगा ताकि आप लोग को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए ठीक है, फिर आज के वीडियो में फिर इतना ही करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीक अक्टूबर में, ठीक है। चलिए thank you, thank you very much.